आज हम बना रहे हैं साउथ इंडियन खाने की जान, बहुत ही डिलीशियस rasam. ये rasam खाने में जितना फ्लेवरफुल और टेस्टी है ना, ये उतना ही हेल्दी भी है। आप इसे रोज़ के खाने में चावल के साथ सर्व कीजिए या तो जब सर्दी, ज़ुकाम या सर दर्द हो रहा हो ना, ऐसे टाइम पे सूप की तरह पी लीजिए। इस rasam को बनाने के सबसे पहले हम बनाएंगे इसका एक मसाला, जिससे ना rasam और ज़्यादा फ्लेवरफुल और टेस्टी बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम rasammasala बनाएंगे। तो इसके लिए एक पैन में गरम करेंगे एक चम्मच घी को। मसाला बनाने के लिए घी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। घी जब हल्का सा गर्म हो जाए उसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच चने की दाल और एक चम्मच तुअर की दाल। अब मीडियम फ्लेम पर दोनों ही दाल को हम करीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे, क्योंकि बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करेंगे ना उसे भूनने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो पहले हम दाल को भून लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल थोड़ी भून चुकी है। इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे काली मिर्च, साथ में इसमें डालेंगे साबुत धनिया और जीरा। अब इन सभी मसालों को एकदम ही धीमी आंच पर हमें अच्छे से भूनना है। करीबन तीन से चार मिनट तक लगातार चलाते हुए इसे आराम से भूनेंगे। इसमें से एक बहुत ही अच्छी फ्लेवर रिलीज़ होनी चाहिए, खुशबू आनी चाहिए और मसालों का जो कलर है ना वो भी हल्का सा चेंज हो जाना चाहिए। उतने आराम से हमें इसे भूनना है। और जब तक मैं इसे भून कर तैयार कर रही हूँ ना, आप मुझे कमेंट्स में फटाफट ये बताइए आप कौन सी सिटी या कंट्री से इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे जानकर बेहद खुशी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मसालों का कलर है वो हल्का सा चेंज हो चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो इस टाइम पर इसमें डाल देंगे कुछ मेथी के दाने, कुछ कड़ी पत्ते लिए हैं और साथ में मैंने यहाँ पर ली है बारह से पंद्रह जितनी मिर्च, इसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। लो फ्लेम पर चलाते हुए हमें इसे और करीबन दो मिनट के लिए भूनेंगे, या तो तब तक जब तक इसमें से जो कड़ी पत्ता और मिर्च है वो भी अच्छे से भून के क्रिस्पी ना बन जाए। और यहाँ पर ये दोनों ही चीज़ें अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो सबसे पहले हम डाल देंगे मिर्च। तो यहाँ पर पहले मिर्च को पीस लेंगे, ये देखिए। अब इसमें ऐड कर देंगे बाकी के मसाले, साथ में ही इसमें जाएगा थोड़ी सी हींग। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से बारीक पीस लेना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर rasam के मसाले को पीस लिया है। ये मसाला बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और टेस्टी होता है, इससे ना rasam बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होगा। आप इसका टेक्सचर देखिए। तो ये सुपर फ्लेवरफुल rasam का मसाला बन चुका है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में करीबन चार से पाँच महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, लेकिन मैं रेकमेंड करूँगी छोटी-छोटी बैचेस बनाएं ताकि फ्लेवर ज़्यादा दिनों तक आए। तो चलिए अब rasam बनाते हैं। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक चौथाई कप तुअर की दाल, इसी कप से नाप कर लिया था।
जिसे मैंने करीबन आधे घंटे के लिए धोकर भिगो दिया था और बाद में तीन विसल तक पका लिया है, थोड़ी सी हल्दी डालकर। आप इसका टेक्सचर देखिए, ये ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा वाटरी। rasam में सिर्फ दाल का पानी ऐड करने की बजाय इस तरह थोड़ी सी दाल को पकाकर इस तरह विस्क करके अगर ऐड करेंगे ना तो इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे रख देंगे साइड पर। और मैंने यहाँ पर लिया है नींबू की साइज़ की इमली, जिसे मैंने गर्म पानी में करीबन 15 से 20 मिनट तक भिगो दिया था। इस तरह भिगोने से जो इमली है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। rasam में इमली का एक प्रोमिनेंट टेस्ट होता है। इसे हम अच्छे से अभी मसल कर साइड में रख देंगे और बाद में इसका पल्प और जो पानी है उसे हम rasam में ऐड कर देंगे। अब एक कढ़ाई में हम गरम करेंगे दो बड़ी चम्मच जितना तेल। मैंने यहाँ पर तिल का तेल लिया है, आप चाहे तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें ऐड कर देंगे सूखी हुई लाल मिर्च, राई के दाने और रफली चॉप किया हुआ लहसुन। इन सभी चीज़ों को कुछ देर के लिए अच्छे से भून लेंगे। बहुत ज़्यादा यहाँ गार्लिक को डार्क नहीं करेंगे, बस इसे हल्का हल्का भूनना है ताकि जो थोड़ा सा कच्चापन है वो कम हो जाए। बाद में इसमें ऐड कर देंगे कुछ कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते की भी जो फ्लेवर है, जो टेस्ट है ना, वो rasam में बहुत ही ज़बरदस्त आता है, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। बाद में डाल देंगे थोड़ी सी हींग और तीन बड़े टमाटर लिए हैं मैंने, जिसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक जो टमाटर है वो अच्छे से गल नहीं जाते, अच्छे से कुक नहीं हो जाते। बिल्कुल ही सॉफ्ट टेक्सचर चाहिए हमें यहाँ पर टमाटर का। इस वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देख लिया है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी और वीडियो कैसे लगे। पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मीडियम फ्लेम पर करीबन दो मिनट पकाने के बाद आप देख सकते हैं टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस इस टाइम पर इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और साथ में हम इसमें ऐड करेंगे दो चुटकी जितना हल्दी। इन दोनों को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी इस मिक्सचर में हमें ऐड करना है इमली के पल्प को। जो इमली हमने भिगो के तैयार की थी ना, उसे अच्छे से मैश कर लेंगे और इसे इसी तरह हाथों से छानते हुए उसका पल्प और पानी हमें टमाटर के मिक्सचर में ऐड कर देना है। अब इस मिक्सचर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बाद में हमें इसमें ऐड करना है गर्म पानी। तो मैंने यहाँ पर करीबन आधा लीटर जितना गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। rasam की कंसिस्टेंसी बिल्कुल पतली पानी जैसी होती है, तो आगे आगे जैसे ज़रूरत लगेगी हम गर्म पानी ऐड करते जाएंगे। फ़िलहाल इस मिक्सचर में अच्छे से बॉयल आ जाए उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे तुअर दाल को, जिसे हमने बॉयल करके तैयार किया था। और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे एक हरी मिर्च, ये तीखी वाली है तो मैं एक ही ऐड करूँगी। और साथ में एक बड़ी चम्मच जितना गुड़। गुड़ ऐड करने से rasam में टमाटर और इमली का जो खट्टापन है ना वो बैलेंस हो जाएगा। और ताज़ा पीसा हुआ rasam का मसाला दो बड़ी चम्मच वो भी इसमें ऐड कर देंगे।
अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस rasam को हमें कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से बॉईल करना है। अब जैसे जैसे बॉईल करेंगे ना, rasam का जो फ्लेवर है वो बहुत बेहतरीन हो जाएगा। आप इसका कलर भी देखिए कितना प्यारा आ चुका है। इस टाइम पर हो सकता है कि rasam दाल की वजह से थोड़ा सा थिक हो जाए। अगर थिक लग रहा हो तो थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर दीजिएगा। अच्छे से बॉयल आ जाए उसके बाद इसमें नमक टेस्ट कर लेंगे। मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो मैंने ऐड किया है। और लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे बहुत सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। वैसे तो rasam कई सारे तरीक़ों से बनाया जाता है, बहुत सारी वैरायटीज़ होती है rasam में, लेकिन ये सबसे आसान और सबसे टेस्टी rasam की रेसिपी है। इस rasam को southindianmeals में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। गर्मा गर्म चावल के ऊपर अच्छे से rasam को डाल दिया जाता है और उसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा घी। ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट मील है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब तबीयत ठीक ना हो, सर्दी ज़ुकाम या गले में खराश हो ना, उस टाइम पे भी ये rasam बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you so much, take care.